नमस्कार दोस्तों, कहते हैं संभोग एक ऐसी दवा है, एक ऐसा टॉनिक है जो व्यक्ति को मानसिक और शारीरिक रूप से शांति और स्वास्थ्य प्रदान करता है। एक प्रकार की एक्सरसाइज भी है जिससे पूरी बॉडी रिलैक्स हो जाती है। इसके अलावा संभोग से पति पत्नी के रिश्तों में मधुरता आती है और आपसी नज़दीकियां बढ़ती हैं। एक दूसरे की सहमति और इच्छा से किया गया संभोग आनंद को कई गुना बढ़ा देता है। लेकिन आज कई कारणों से महिलाओं की सेक्स इच्छा में कमी की समस्या बढ़ती जा रही है, जिस कारण सेक्स का मजा भी किरकिरा होता जा रहा है, क्योंकि सेक्स के दौरान महिलाओं की ओर से ठंडेपन का प्रदर्शन पुरुषों के जोश को भी ठंडा कर देता है। कई शादीशुदा पुरुष शिकायत करते हैं कि उनकी पत्नियां संभोग में अरुचि दिखाती हैं, बेमन से बिस्तर पर साथ देती हैं और उनके ठंडेपन के कारण हमारी उत्तेजना भी ठंडी पड़ जाती है। कभी कभार तो इस समस्या से उनकी पत्नी के साथ अच्छी खासी बहस और झगड़ा भी हो जाता है। कुल मिलाकर सेक्स लाइफ का तो बैंड ही बजा हुआ है, क्या करें। पुरुषों की इस समस्या को नकारा नहीं जा सकता, इसलिए मैं आज इस वीडियो में बता रहा हूं महिलाओं के ठंडेपन को दूर करके सेक्स में रुचि जगाने वाले घरेलू नुस्खों के बारे में। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिख रहे बेल आइकन को भी दबा दें हर लेटेस्ट वीडियो को पहले देखने के लिए। तो घरेलू उपायों में सबसे पहले बात करते हैं लहसुन की। महिलाओं के खून में उबाल लाने का सबसे बेस्ट तरीका है लहसुन खाना। इसे खाते ही महिलाओं के अंदर सेक्स हार्मोन्स एक्टिव होने लगते हैं। दरअसल लहसुन के अंदर एंटी कोगुलेंट तत्व पाया जाता है जो औरतों के यौन अंगों में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ा देता है, जिससे उनके अंदर सेक्स की इच्छा जागने लगती है। रात को सोने से लगभग एक घंटा पहले आप लहसुन की दो से तीन कच्ची कलियां खा लें और ऊपर से गर्म दूध पी जाएं। बिस्तर पर पति का साथ खूब देख पाएंगे आप। अगले उपाय में आप शतावरी का सेवन करें, बहुत ही फायदेमंद औषधि है। इसके सेवन से स्वास्थ्य लाभ के साथ साथ महिलाओं के अंदर गजब की सेक्स पावर आ जाती है। साथ ही यह महिलाओं के बांझपन की समस्याओं को भी पूरी तरह दूर करने में सहायक होती है। जिन महिलाओं की सेक्स इच्छा पूरी तरह मर चुकी है, उन महिलाओं को शतावरी चूर्ण को रोजाना एक चम्मच की मात्रा में सेवन करना चाहिए। इसे पानी या दूध के साथ कैसे भी ले सकते हैं। इस उपाय को करने से स्त्री मिलन के लिए तड़पने लगती है। यह दो उपाय करने से ही स्त्रियों का ठंडापन हमेशा के लिए दूर हो जाएगा और वह खुलकर पति को संभोग में जो है सहायता करने लगेंगी, भरपूर अपनी ओर से सहयोग करने लगेंगी। इसके अलावा जो भी पुरुष या महिलाएं यह नुस्खा करने में या बनाने में असमर्थ हैं या समय की कमी के कारण नहीं बना सकते, तो उनके लिए बना बनाया आयुर्वेदिक नुस्खा भी हमारे पास उपलब्ध है। वीडियो में दिखाए जा रहे नंबर पर कॉल करके आप इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद।